नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. आज फिर मैं आपके साथ एक मैप पर चर्चा करना चाहूँगा। मेरे पास एक हाउस प्लान आया है, घर का नक्शा आया है। इसमें वास्तुशास्त्र के अनुसार क्या-क्या चीज़ें सही है और क्या-क्या चीज़ें गलत है और उन्हें कैसे सही कर सकते हैं, क्योंकि ये एक नया घर बनने जा रहा है जो कि साउथ फेसिंग है। अब हम जानेंगे कि वास्तुशास्त्र के अनुसार इस मैप को हम कैसे सही कर सकते हैं, क्योंकि अभी तो पेपर वर्क है। पेपर वर्क में तो जितना मर्जी काम कर लीजिएगा हो सकता है, लेकिन जब स्ट्रक्चर खड़ा हो जाता है और उसमें तोड़-फोड़ करके उसे ठीक करना पड़ता है तो पैसा भी खर्च होता है, समय भी वेस्ट होता है और बेवजह की टेंशन भी बनती है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप अपने घर के मैप को पहले ही सही ज़रूर कराएं, ताकि आप जब अपना घर बना रहे हों और आप उस समय तोड़-फोड़ कराएं तो उस तोड़-फोड़ से आप बच सकें। जो ये मैप है साउथ फेसिंग है, यानी फ्रंट साउथ में है। इसमें जो Main Entrance दिखाई है साउथ सेंटर से साउथ ईस्ट की ओर, यहाँ से Main Entrance दिखाई गई है, यहाँ पर मेन गेट दिखाया गया है। ये मेन गेट वास्तुशास्त्र के अनुसार बिल्कुल सही है। इसी के साथ मैं आपको कुछ खास बातें और बताना चाहूँगा। मेरे पास जैसे इंक्वायरी आती है तो क्लाइंट कहते हैं, बंसल जी हम अपने प्लॉट के डायरेक्शंस को कैसे चेक करें। प्लॉट के डायरेक्शन को हमेशा ही प्लॉट के अंदर खड़े होकर, अंदर खड़े हो जाएं और फ्रंट की ओर देखते हुए डायरेक्शन को चेक करना चाहिए। डायरेक्शन को कैसे चेक करें? एक तो आपके पास आपका अपना मोबाइल है, मोबाइल के अंदर कंपास होती हैं, उस कंपास से आप अपने प्लॉट की डायरेक्शन चेक करें। इसी के साथ गूगल अर्थ लोकेशन से भी आप अपने प्लॉट की डायरेक्शन को जरूर चेक करें। कई बार क्या होता है कि जो हम मोबाइल की कंपास से डायरेक्शन चेक करते हैं तो मोबाइल की कंपास कई बार नॉर्थ को साउथ दिखा देती है, साउथ को नॉर्थ दिखा देती है, या ईस्ट को वेस्ट दिखा देती है, वेस्ट को ईस्ट दिखा देती है। यानी एक डायरेक्शन घूम गई तो उसमें सारी डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट आ जाती है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, जब भी आप अपने प्लॉट की डायरेक्शन को देखें तो मोबाइल कंपास से भी देखें, साथ में गूगल अर्थ लोकेशन से भी ज़रूर चेक करें। और आपके पास मैग्नेटिक कंपास है तो उससे चेक करेंगे तो वो आपके लिए और भी बेहतर होगी। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, जब आप अपने प्लॉट की डायरेक्शन चेक करें तो उस डायरेक्शन को एक बार सूर्य के हिसाब से भी जरूर चेक कर लें, क्योंकि सूर्य हमेशा ही पूर्व दिशा से निकलता है और पश्चिम दिशा में अस्त होता है। तो उससे आपको एक लगभग आइडिया हो जाता है कि आपके प्लॉट की फेसिंग क्या बनती है और आपकी मोबाइल कंपास आपको क्या डायरेक्शन बता रही है।
चलिए शुरू करते हैं। हमेशा ही जब भी डायरेक्शन देखी जाती है, अंदर खड़े होकर बाहर की ओर देखते हुए डायरेक्शंस को देखा जाता है। मेन गेट साउथ में, साउथ सेंटर से साउथ ईस्ट की ओर दिखाया गया है। यहाँ पर मेन गेट बिल्कुल सही है, लेकिन ध्यान रखना है जब आप यहाँ पर मेन गेट लगाएं तो मेन गेट आपका हैवी होना चाहिए और मेन गेट के ऊपर आपने रेड कलर करवाना चाहिए। गेट से एंट्री करके parking area दिखाया गया है, जो कि एज पर वास्तु बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें कहाँ क्या कमी होती है आज मैं आपको वो बताना चाहूँगा। जब parking area बनाया जाता है तो ये हिस्सा हमेशा ही अंदर के लेवल से डाउन रखा जाता है, और जब ये एरिया अंदर के लेवल से ज़्यादा डाउन कर दिया जाता है, छः इंच, एक फीट, डेढ़ फीट, दो फीट डाउन कर दिया जाता है, तो उससे घर के अंदर नेगेटिव एनर्जी आ जाती है और घर के अंदर बेवजह की टेंशन बनी रहती है। टेंशन किस प्रकार की बनती है? बेवजह के एक्सीडेंट होने के कारण बनते हैं। बार बार एक्सीडेंट किस तरह के छोटे छोटे चोट्स लगने के कारण बन जाते हैं। कभी पैर स्लिप होके गिर गए, कभी व्हीकल लेके चले थे, व्हीकल स्लिप हो गया उससे गिर गए, या किसी से टकरा कर वैसे गिर गए। इस तरह की समस्याएं जब भी साउथ ईस्ट जोन नीची होती है तो वहाँ पर देखने को मिलती है। तो आपने क्या काम करना है, यहाँ पर इसका लेवल यानी जो parking area है, parking area ये हमेशा ही अंदर के लेवल के बराबर होना चाहिए और पार्किंग का जो स्लोप है वो South-West से नॉर्थ ईस्ट की ओर होना चाहिए। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। इस मैप में स्टेयर्स जो दिखाई गई है South-West की ओर दिखाई गई है, ज़्यादा अच्छी स्टेयर्स नहीं है। किचन भी वेस्ट South-West की ओर दिखाई गई है, ये किचन भी आपकी सही नहीं है। सिटिंग जोन जो साउथ ईस्ट में दिखाई गई है, ये सिटिंग जोन यहाँ पर ठीक है, लेकिन हम इसमें करेंगे क्या, यहाँ से सिटिंग जोन हमने हटानी है। जो किचन यहाँ पर दिखाई गई है, इस किचन को आप यहाँ पर इस जोन में ले आए। यहाँ पर आप अपनी किचन को बनाएं, क्योंकि किचन आपकी सही दिशा में आ जाएगी। जब किचन आपकी सही दिशा में आएगी तो घर के अंदर हेल्थ भी अच्छी रहेगी और वेल्थ भी हमेशा अच्छी रहेगी। जो आपकी स्टेयर्स यहाँ पर दिखाई गई है, South-West में दिखाई गई है, ये स्टेयर्स आप यहाँ पर इस जोन में बनाएं। यहाँ पर स्टेयर्स बनाना एज पर वास्तु हमेशा ही अच्छा माना जाता है। जब स्टेयर्स साउथ ईस्ट जोन में बनाते हैं तो ध्यान रखना है, छत के ऊपर जाने के बाद जब स्टेयर्स की मोमटी बनाते हैं तो जो आपका फ्रंट से लेके बैक जहाँ तक स्टेयर्स आती है उतना हिस्सा हमें हमेशा ही कवर कर लेना चाहिए, इतना हिस्सा हमेशा ही कवर कर लेना चाहिए। ऐसा करने से साउथ का हिस्सा यानी दक्षिण दिशा हमेशा ही ऊंची हो जाती है, कवर्ड हो जाती है, जो कि आपको हमेशा ही बेनिफिट देती है। इसी के साथ जब स्टेयर्स यहाँ पर बनती है तो घर की जो entrance बनती है वो भी साउथ सेंटर की बन जाती है। सबसे अच्छा साउथ वेस्ट जोन में इस जोन में बेडरूम बनाना सबसे अच्छा माना जाता है। आप यहाँ पर मास्टर बेडरूम बनाते हैं तो वो एज पर वास्तु अच्छा रहेगा। क्या रहेगा यहाँ पर? मास्टर बेडरूम बनाना। घर के मुखिया का स्थान साउथ वेस्ट जोन में होना चाहिए। आप यहाँ पर मास्टर बेडरूम नहीं बना सकते तो आप यहाँ पर अपना ड्राइंग रूम भी बना सकते हैं। सबसे पहले मास्टर बेडरूम, सेकंड में आप यहाँ पर ड्राइंग रूम भी बना सकते हैं। जो आपके घर की entrance है वो यहाँ से दिखाई गई है। ये entrance आपकी बिल्कुल सही है। इसी के साथ घर के अंदर लॉबी के अंदर डाइनिंग टेबल दिखाई गई है वेस्ट डायरेक्शन में, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर एक ईस्ट में बेडरूम दिखाया गया है और बेडरूम का जो डोर है वो रूम के साउथ वेस्ट जोन में दिखाया गया है, जो कि गलत है। यहाँ पर इसको यहाँ से क्लोज करें और जो डोर बनाना है वो डोर आप यहाँ बनाएं, यहाँ से एंट्री करें। ऐसा करने से होगा क्या, जो बेडरूम के अंदर बेड नॉर्थ वॉल पर दिखाया गया है ये बेड आपका साउथ वॉल पर आ जाएगा। हमेशा ही सोने की जो दिशा होती है, बेड के ऊपर जब सोते हैं तो साउथ की ओर सिर करके नॉर्थ की ओर पैर करके सोते हैं तो उसमें बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो हमेशा ही अच्छा रहता है और नींद भी अच्छी आती है। वार्डरोब जो बनानी है आपने, वार्डरोब आप यहाँ पर आप अपनी वार्डरोब बना सकते हैं। सोते समय बेड के ऊपर सिर साउथ में, पैर नॉर्थ की ओर करने चाहिए। अब इसके बाद बात करते हैं टॉयलेट की। ये टॉयलेट वेस्ट जोन में दिखाई गई है, ये टॉयलेट बिल्कुल सही है। इसमें आप ये डोर यहाँ से बंद करके सेंटर से डोर लेते हैं तो एक तरफ ये आपका कमोड दिखाई गई है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आप अपना वॉश बेसिन लगाएं और शावर एरिया आपका यहाँ पर ईस्ट वॉल पर आ जाएगा। जब आप नहाएंगे तो आपका फेस ईस्ट की ओर होगा। अब इसके बाद दूसरा अपना वॉशरूम दिखाया गया है, वो ईस्ट नॉर्थ ईस्ट की ओर दिखाया गया है। ये वॉशरूम ज़्यादा अच्छा नहीं है। इस वॉशरूम के अंदर आप सिर्फ शावर के लिए इस्तेमाल करते हैं, नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो ये वॉशरूम आपका बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पर पोर्ट अच्छी नहीं मानी जाती। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा इस बाथरूम को सिर्फ आप नहाने के लिए इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके लिए हमेशा ही फ़ायदेमंद रहेगा। एक बेडरूम नॉर्थ ईस्ट में दिखाया गया है, ये बेडरूम नॉर्थ ईस्ट में दिखाया गया है। इस बेडरूम में बेड ईस्ट वॉल पर है, टीवी वेस्ट वॉल पर है, ये बिल्कुल सही है। इसमें जो अलमीरा बनानी है वो अलमीरा आप यहाँ पर बना सकते हैं, वार्डरोब यहाँ पर बना सकते हैं। ऐसे ही दूसरा बेडरूम दिखाया गया है, इसमें बेड वेस्ट वॉल पर दिखाया गया है, टीवी ईस्ट वॉल पर दिखाया गया है और साउथ वॉल पर आपकी अलमीरा है। ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इस प्लॉट के अंदर इस मैप में कहाँ मेजर क्या क्या कमी, एक तो किचन की, सेकंड स्टेयर्स, थर्ड पार्किंग, बाकी तो सारी चीज़ें माइनर सी है। फोर्थ हमारी टॉयलेट। इस मैप के अंदर ये चार मेजर प्रॉब्लम्स है, आप इनको सही कर लेंगे तो आपके घर का ये मैप बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी तरीके से आपका कोई साउथ फेसिंग घर है या साउथ फेसिंग प्लॉट है और आप बनाने जा रहे हैं तो इस प्रकार से आप अपने घर को बना सकते हैं। इसी में मैं आपको एक ख़ास बात और बताना चाहूँगा, आप अपने इस प्लॉट के अंदर नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट डायगोनल लाइन खींचे, नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट, यानी ये लाइन जहाँ पर आती है, जहाँ ये दोनों लाइनें आपस में क्रॉस होती है, वहाँ पर इस हिस्से में कभी भी दीवार नहीं आनी चाहिए, पिलर नहीं आना चाहिए। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। आप इस प्रकार अपने घर को बनाते हैं तो आपका घर एज पर वास्तु बन जाएगा। मैंने अपने इस वीडियो में आपको इस मैप के अंदर वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की बहुत सारी खास बातें बताई है, क्योंकि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं और नया घर जब भी व्यक्ति बनाता है तो भरपूर पैसा लगता है, क्योंकि उसका स्ट्रक्चर तैयार करने में भी पैसा पूरा लगता है, फिर उसके अंदर इंटीरियर का जो काम होता है उसके अंदर भी भरपूर पैसा लगता है। तो आप अपना नया घर बनाना चाहते हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर के मैप पर वास्तु कंसल्टेंसी ज़रूर लें, ताकि आपका घर एज पर वास्तु बन जाए और आपके यहाँ किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अपने घर को सही कर सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी, पेड रहेंगी। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक भी आपकी बिल्डिंग को वास्तुशास्त्र के अनुरूप बनाने में सहायक जरूर होगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।